English बोलते समय बहुत सारी common mistakes होती है लिखते वक्त भी लोग करते हैं बोलते वक्त भी करते हैं तो आईए सीखें एक ऐसी mistake जिसको आप अगर अच्छे से समझ लेते हैं तो आज के बाद आप वो mistake करने से बच जाएंगे sentence देखिए हम यहाँ पांच सालों से रह रहे हैं इसका sentence आप बना लेते हैं बहुत बार we are living here for five years अब आप कहेंगे बिल्कुल correct sentence है रहा है रही आ रहा है तो हमने वी के बाद आर लगा करा है इंची form यूज कर लिया बिल्कुल correct है फिर four five years लिख दिया है यह incorrect sentence है इसमें आपको यह देखना है कि यह present continuous नहीं है यह present perfect continuous tense है क्योंकि इसमें साल आ गए है मतलब time का जिक्र हो गया है तो अब यह present continuous tense नहीं रहा तो इसका जो correct sentence बनेगा वो यह होगा we have been living here for five years we have been living here for five years I hope आज के बाद आप यह mistake नहीं करेंगे sentence बनाने से पहले बोलने से पहले देख लीजिएगा कि वो present continuous tense है या फिर present perfect continuous tense है thank you so much